So hello everyone, welcome to my channel Commerce Notes. आज का जो लेक्चर है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because इसमें हम एक प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे जो कि Ratio Analysis चैप्टर से है। और ये जो क्वेश्चन है ना ये बहुत ही ज़्यादा बार रिपीट हुआ है 15 मार्क्स में, ये डायरेक्ट आपको क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन क्या है हमारा कि discuss in detail the classification of ratios on the basis of purpose, या फिर कैटेगरीज बताओ जिसमें हम रेशियोज को क्या है ग्रुप्ड करते हैं on the basis of purpose which they serve. Okay, या फिर आपको ये पूछ लिया जाएगा कि बताओ लिक्विडिटी रेशियो क्या है, डेट इक्विटी रेशियो क्या है, स्टॉक टर्नओवर रेशियो क्या है, डेटर्स टर्नओवर रेशियो क्या है। तो आपको ये जो क्वेश्चन है ना ये बहुत बार आया हुआ है। अगर इस चैप्टर से मैं बोलूँ सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो वो यही है, ठीक है। आपको यहाँ पे सारी की सारी रेशियोज क्या है बतानी है पर्पस के बेसिस पे, पर्पस के बेसिस पे, ठीक है। तो देखते हैं हम अगर ये आ जाए तो कैसे आ, करना है। तो थोड़ी सी इंट्रोडक्शन मैं पहले दे दूँ। ये जो चैप्टर है ये हमारा Ratio Analysis चैप्टर चल रहा है जिसमें हम क्या है ये फोर्थ क्वेश्चन कर रहे हैं। That means हमारे थ्री क्वेश्चन ऑलरेडी हो गए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको playlist मिल जाएगी, आप वहां जाके देख सकते हैं step by step, first video second video करके। हमने ऑलरेडी तीन चैप्टर कर लिए हैं, अगर वो भी नहीं देखे तो आप चैनल पे विजिट कर सकते हैं। Management Accounting ये हमारा सब्जेक्ट चल रहा है, पर अगर आपके किसी भी सेमेस्टर में अगर सब्जेक्ट में ये वाला टॉपिक है या फिर ये हमारा Accounting जो हम रेशियोज वाला चैप्टर कर रहे हैं, Ratio Analysis है सब्जेक्ट, तो उससे ये क्या है सारी की सारी videos रेलिवेंट है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में हम इसका आंसर देखना। तो कह रहे हैं कि क्लासिफिकेशन करें या फिर टाइप्स ऑफ रेशियो करें, अगर पर्पस के बेसिस पे देखें हम तो उन्हें हम ग्रुप करते हैं इन फोर कैटेगरीज में। सबसे पहला है Liquidity Ratios, सेकंड है प्रॉफिटेबिलिटी Ratios, थर्ड है एक्टिविटी Ratios एंड फोर्थ है हमारा सॉल्वेंसी Ratios, जिसे हम क्या है अगर निमोनिक्स के थ्रू देखें तो लैप्स, एल से लिक्विडिटी, ए से एक्टिविटी, पी से प्रॉफिटेबिलिटी एंड एस से सॉल्वेंसी। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। इस वीडियो में हम Liquidity Ratios को डिटेल में करेंगे, इससे नेक्स्ट में प्रॉफिटेबिलिटी Ratios को, देन एक्टिविटी Ratios को और उसके बाद सॉल्वेंसी Ratios को, ठीक है। तो आपको अगर क्वेश्चन समझ आता है, क्वेश्चन का आंसर समझ आता है, ठीक है, तो आपको वीडियो को लाइक कर देना है एंड कमेंट भी कर सकते हो अगर आपका कोई फीडबैक है। और अगर तक अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो वो भी कर देना और शेयर भी कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपना Liquidity Ratios का हम देखते हैं, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं कि जो टर्म लिक्विडिटी है ना, इसका मतलब क्या होता है कि एबिलिटी कितनी है फर्म की कि वो पे कर सकती है अपने शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस को, and when these become due, जब क्या है ये ड्यू हो जाती है पेमेंट के लिए, तो कितनी एबिलिटी है फर्म की कि ये क्या है उसको पे कर सकती है जो उसके सर पे ऑब्लिगेशन है। Liquidity ratios are the ratios, liquidity ratios वो रेशियोज होती है जिसे हम कैलकुलेट करते हैं असेस करने के लिए कंपनी की एबिलिटी कितनी है कि वो कितनी जल्दी जल्दी रीपे कर देती है अपनी शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ को। ये जो रेशियोज होती हैं इनको यूज़ किया जाता है असेस करने के लिए शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी कितनी है, ठीक है, बिजनेस की। Liquidity Ratios को हम शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी Ratios भी बोलते हैं और ये फर्दर क्या है इनके टाइप्स होते हैं जिसमें हम सबसे पहला टाइप पढ़ेंगे Current Ratio, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, Current Ratios क्या होती है हमारी। तो current ratio refers to the relationship. तो Current Ratio क्या है, रिलेशनशिप बताती है करंट एसेट का करंट लाइबिलिटी के साथ, ठीक है। तो Current Ratio क्या है, रिलेशनशिप बताएगी करंट एसेट का करंट लाइबिलिटी के साथ। इस रेशियो को हम क्या है वर्किंग कैपिटल रेशियो भी बोलते हैं।
फॉर्मूला अगर हम बात करें तो Current Ratio क्या है, रिलेशनशिप बता रही है किसका, करंट एसेट का और करंट लाइबिलिटी का, तो current asset divided by current liability. अब ये देखना है हमें मेन कि करंट एसेट्स का मीनिंग क्या है, कैल-, कैसे कैलकुलेशन होती है, एंड करंट लाइबिलिटीज़ का क्या मीनिंग है और कैसे कैलकुलेशन होती है। ओके, स्टार्ट करते हैं। तो करंट एसेट्स वो एसेट्स होते हैं that are either in the form of cash, या तो वो कैश के फॉर्म में होंगे या फिर कैश इक्विवेलेंट के फॉर्म में होंगे, या फिर एक्सपेक्टेड है कि वो रियलाइज्ड हो जाएंगे ट्वेल्व मंथ के अंदर अंदर और within company's normal operating cycle, या फिर जो कंपनी की ऑपरेटिंग साइकिल है नॉर्मल उसके अंदर अंदर क्या है वो रियलाइज्ड हो जाएंगे। ठीक है, तो इसे क्या बोलते हैं हम, करंट एसेट। फिर करंट लाइबिलिटी की बात करें तो करंट लाइबिलिटी क्या होती है, ऐसी लाइबिलिटी जो either due for settlement within twelve month ही, जो आपके सर में ड्यू है और आपको सेटल करनी है ट्वेल्व मंथ के अंदर अंदर, या फिर एक्सपेक्टेड है कि वो क्या है आपके नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर अंदर आपको सेटल करनी है। ओके, कैलकुलेशन की बात करें तो करंट एसेट्स को कैलकुलेट किया जाता है ऐड करके इन सबको, जैसे करंट इन्वेस्टमेंट जो मार्केटेबल सिक्योरिटीज हो गया, इन्वेंट्री ऑफ रॉ मटीरियल हो गया, वर्क इन प्रोग्रेस हो गया, फिनिश गुड्स हो गया, स्टॉक इन ट्रेड हो गया। थर्ड ट्रेड रिसीवेबल आप प्लस कर दो, ट्रेड रिसीवेबल में जैसे कन-, ये सन्ड्री डेटर आ गया, ठीक है, उसमें से लेस कर देंगे, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट है, फिर बिल रिसीवेबल भी इसी में आ जाते हैं। फिर है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट हो गया, like cash in hand, cash at bank, cheques, draft, ठीक है। फिर है शॉर्ट टर्म लोन्स और एडवांटेज और अदर करंट एसेट्स जैसे कि प्रीपेड एक्सपेंसेस हो गया, क्रूड इनकम हो गया, एडवांस टैक्स एटसेट्रा, ठीक है। एक्सक्लूड करना है फिक्टिशियस एसेट्स जैसे कि अंडर राइटिंग कमीशन हो गया, discount on issue of share हो गया, डिबेंचर्स हो गए, शेयर इशू एक्सपेंसेस हो गए, ठीक है। तो इन सबको जो ऊपर A B C D E F हमने पढ़ा, इन सबको आपको प्लस करना है, ठीक है। और इनके एग्जाम्पल क्या है वो आपको ब्रैकेट्स में दे रखे हैं और लास्ट में आपको ये बताया कि एक्सक्लूड क्या करना है, ठीक है। फिर करंट लाइबिलिटी की बात करें तो करंट लाइबिलिटी भी कैलकुलेट कर सकते हो आप इन सबको ऐड करके, लाइक शॉर्ट टर्म बोरोइंग हो गया, उसमें क्या क्या आ जाता है, बैंक आ गया, ओवरड्राफ्ट, कैश, क्रेडिट ये आ गया, ट्रेड पेबल्स आ गए, इसमें सन्ड्री क्रेडिटर और बिल पेबल्स आते हैं। फिर थर्ड है हमारा अदर करंट लाइबिलिटी आ गया और फोर्थ है हमारा शॉर्ट टर्म प्रोविजंस, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखा है। तो ये क्या है, करंट एसेट और करंट लाइबिलिटी में आते हैं और जब इनको ऐड करके आप वैल्यूज निकालोगे तो Current Ratio आप निकाल सकते हो इनको डिवाइड करके। ओके, अब हम देख लेते हैं सिग्निफिकेंस क्या है या फिर इंपॉर्टेंस क्या है, क्योंकि ये भी आपको पूछा जाता है कि हर किसी की सिग्निफिकेंस बताओ या फिर इंपॉर्टेंस भी बताओ उसके साथ। तो Current Ratio इंडिकेट करती है, शो करती है कि कितना amount of current asset available होगा फॉर ईच रुपी, हर एक रुपी के लिए ऑफ करंट लाइबिलिटी, ठीक है। दिस रेशो, इस रेशो को यूज किया जाता है मेजर करने के लिए शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल सॉल्वेंसी को ऑफ फर्म की, whether the firm is able to meet the short term liabilities on a time और नॉट। इससे हम ये देखते हैं कि यार जो हमारी फर्म है वो शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी को टाइमली पे कर देती है, रीपे कर देती है कि नहीं कर देती। अगर Current Ratio two ratio one है तो इसको जनरली कंसिडर किया जाता है कि सेटिस्फैक्ट्री है, ठीक है। अगर if the Current Ratio is less than two ratio one, अगर टू रेशो वन के क्या है ये कम है तो ये इंडिकेट करता है कि लैक ऑफ लिक्विडिटी है, दैट इज कि जो फर्म है वो फेस कर रही है कहीं ना कहीं डिफिकल्टी अपनी करंट ऑब्लिगेशंस को मीट करने के लिए। तो यहाँ पे हमने क्या है Current Ratio पढ़ा।
हमने Liquidity Ratios के अंदर सबसे पहले Current Ratio पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे लिक्विड रेशियो। तो लिक्विड रेशियो क्या होती है? Liquid ratio refers to the relationship. ये रेशियो भी क्या है, रिलेशनशिप बताते हैं लिक्विड एसेट और करंट लाइबिलिटी के बीच में। इसको हम Quick Ratio या फिर एसिड टेस्ट रेशियो भी बोलते हैं। फॉर्मूला क्या है इसका लिक्विड रेशियो का? ये लिक्विड एसेट को करंट लाइबिलिटी के साथ रिलेशनशिप बताती है, तो इनको क्या हम डिवाइड कर देंगे। अब लिक्विड एसेट कैसे निकलते हैं? तो सबसे पहले तो आप करंट एसेट ही निकाल लो, बस उसमें से माइनस आपको करने हैं दो चीज़ें, पहला इन्वेंट्रीज और दूसरा अदर करंट एसेट, जिसमें क्या क्या आएगा, सिर्फ प्रीपेड एक्सपेंसेस, एडवांसेस, टैक्स, ठीक है। तो अगर inventory, prepaid expenses, advance tax, इनको माइनस कर दोगे ना आप करंट एसेट में से, तो आपका जो निकल के आएगा वो लिक्विड एसेट निकल के आएगा। और करंट लाइबिलिटी तो हमने पीछे पढ़ा ही था कैसे निकलती है, ठीक है। सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये जो रेशियो ये हेल्प करती है फर्म को जानने के लिए कि उसकी शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल पोजीशन कितनी है, ठीक है। अगर वन रेशियो वन हमारा आंसर आ रहा है तो इसको कंसिडर किया जाता है acceptable. High liquidity ratio better show करती है, ठीक है, कि हाँ भाई कंपनी की हाई Liquidity Ratio है। ओके, थर्ड इसी के अंदर आता है हमारा absolute ratio, absolute liquid ratio. Liquid ratio ही पढ़ रहे हैं ना हम, इसीलिए यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो एब्सोल्यूट लिक्विड रेशियो है जो, ये क्या है, ये भी रिलेशनशिप बताती है कि मोस्ट लिक्विड एसेट का करंट लाइबिलिटी के साथ। तो यहाँ पे भी आपको करंट लाइबिलिटी तो वैसे ही सॉल्व करनी है। अब ये मोस्ट लिक्विड एसेट्स में क्या क्या आता है कि मोस्ट लिक्विड एसेट में आप एक तो कैश इन हैंड लो, उसमें प्लस कर दो कैश एट बैंक और प्लस कर दो उसमें marketable securities, short term investments होती है जो, इन तीनों को अगर क्या आप प्लस कर दोगे तो आपके मोस्ट लिक्विड एसेट आ जाएंगे और उसको डिवाइड कर देना है आपको करंट लाइबिलिटी के साथ। करंट लाइबिलिटी हमने क्या है समझ लिया कि कैसे निकालते हैं। अब इस रेशो की सिग्निफिकेंस देखें तो ये रेशो हेल्प करती है एंटरप्राइज की मेजर करने में कि कितनी कैपेसिटी है कि वो पे कर सकते हैं अपने शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ को क्विकली, ठीक है, जो उनके अवेलेबल कैश सोर्सेज है उससे। एब्सोल्यूट लिक्विड रेशियो है जनरली 0.5 रेशियो 1 जनरली कंसिडर किया जाता है कि ये एक्सेप्टेबल होती है। तो यहाँ पे हमने तीन रेशियो पढ़ी, जो किसके अंडर पढ़ी हमने, Liquidity Ratio के अंदर हमने तीन रेशियो पढ़ी, ठीक है, एक करंट, एक लिक्विड और एक एब्सोल्यूट। तो ये तीनों इसके अंदर आएंगी। अभी हमने सिर्फ Liquidity Ratios पढ़ी है, प्रॉफिटेबिलिटी, एक्टिविटी, सॉल्वेंसी की अलग अलग वीडियो आएंगी। तो ऐसे करके क्या है ये आपका क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। और ये आता एक ही क्वेश्चन है फिफ्टीन मार्क्स में, ठीक है, या फिर आपसे क्या अलग अलग भी इनमें से कोई पर्टिकुलर रेशियो भी पूछ सकते हैं फाइव और फिफ्टीन मार्क्स में। तो अगर आपको Liquidity Ratios है जो वो समझ आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching this video.